क्या कहा था पुणिया उम्वीद्वार के तौर पर चुनाव जरूर लड़ रहा हूं लेकिन कॉंग्रेस का साथ प्राप्त है हर किसी के एक ही आवास पूनिया और पप्पू निर्दलिय उम्वीद्वार के तौर पर भी पूनिया से चुनाव लड़ रहा हूं लेकिन इंडिया गड़बंधन को मजबूत बनाऊंगा नामांकन बरने के बाद यही सब बाते कही गए थी पपू यादव की तरफ से लेकिन अब उनका दाम ही उनके उपर उल्टा पड़ गया है क्योंकि कॉंग्रेस की तरफ से ये साफ साफ कह दिया गया है कि नामांकन वापस ले लो हमें ये मन्जूर नहीं है कॉंग्रेस के प्रदेश अध्याक्ष अखिलेश जी की तरफ से ये बात कही गई है पपु जी को कि नामांकन निर्दलिय के तौर पर जो आपने भरा था ये घुस्ताखी किया आपने नामांकन बापस ले लीजे किसी भी रूप में इंडिया गट बंधन या फिर कॉंग्रेस इस तेवर को बढ़दाश्त नहीं करेगी बाखैदा उधारण दिया गिया है ये बताया गया है कॉंग्रेस की तरफ से कि कैसे बहुत से उमीदवार थे जिने नहीं मिल पाया चुनाव चुन जिने प्रत्याशी नहीं बनाया गया उन्होंने तो ये काम नहीं किया निखिल कुमार को और अंगाबाद से टिकट नहीं दिया पाटी ने लेकिन वो नहीं लड़े निर्दलिय उमीदवार के तौट पर तो पप्पु यादव को भी ये नहीं करना चाहिए ये कॉंग्रेस की तरफ से कहा गया है मतलब नामांकन के ठीक बाद जो पप्पु यादव की तरफ से बाते कहीं गई थी क्या वो सब जूटी थी? क्या वो कोरी कलपना थी? क्या पप्पु यादव अपनी तरफ से स्टोरी बना बना के जनता के सामने पेश कर रहे थे ताकी उन्हें मिल पाए लोगों का समर्थन पप्पु यादव ने नामांकन के बाद एक जनसभा भी की थी और इस जनसभा को करते हुए उनकी तरफ से मोश्टल काट खेला गया था फिल्मी डालोग जैसे होता ना क्या कमी रह गई थी मुझमे यही कहा था उन्होंने लालू यादव का नाम लिया तेजस्वी यादव का नाम लिया और यह पूठा उस जनसभा में कि मुझमे क्या कमी रह गई थी जो पूणिया से मुझे सीट नहीं दी गई उमीदवार नहीं बनाय गया काभी मुझे कह दिया गया कि तुम भलानी सीट पर चले जाओ, मधे पूरा चले जाओ, लेकिन पूर्णिया को छोड़ दो, क्यूँ? सबकी एक ही आवास पपू और पूर्णिया, यही बाते वो कहते वे दिखाए दिया थे, लेकिन अब उनका दाम उल्टा पड़ चुका है, और उन्हें ही भारी पड़ चुका है, अब कॉंग्रस ने जब यह बता दिया कि तुमारे यह तेवर हमें बरदाश्त नहीं है, तो अगला कदम पपू यादव का क्या रहने वाला है, इसके उपर तो सब की नजर रहे गी ही, क्योंकि कॉंग्रस यह कह रही है कि नामांकन वापस लेने की जो तारीख है, उसके पहले पहले ले लो नामांकन वापस, पर अगर पपू यादव नहीं वापस लेते हैं नामांक एंडिये की बात करें उनकी तरफ से जो उम्मिद्वार उतारा गया है वो मौजूदा सांसद हैं अब पिछले लोगसभा चुनाफ का अगर मैं आपको यहां उधारण दूँ तो लोगसभा चुनाफ के दौरान संतोष कुश्वाहा को 6,32,000 से जादा वोट मिले थे दूसरे नमबर का जो क्यानिदेट था मतलब जेडियू और कॉंग्रेस का उनके बीच में तकरीबन 3,00,00, वोट उंका अंतर था तो वैसे ही BJP जेडियू की स्थिती मजबूत है मतलब NDA की स्थिती मजबूत है तो मजबूत स्थिती में भी दूसरे नमबर पर जो कॉंग्रेस तो वो कहावत सुनिया ना आपने दो बिल्नियों की लड़ाई में फाइदा हमेशा बंदर का होता है और वही फिलहाल इस लड़ाई में दिखाई दे रहा है क्या वही वाली कहावत दो बिल्नियों की लड़ाई बंदर का फाइदा यहां देखने को मिलेगी पपु यादब नेदलिये चुनाव लड़ रहे हैं तो क्या जनता का उन्हें साथ मिल पाएगा या अपनी सिर्फ फुटवल में कहीं इंडिया गडवंधन पूर्णिया की सीट से हाथ तो नहीं दो बैठेगा राय आपकी क्या है? कॉमेंट सेक्शन में बताईए कॉमेंट सेक्शन में बताईए